साल 2023 तक पाकिस्तन में मुबाईल और इंटरेट बंद क्यों हो जाएगा और आजब ऐसे इंसानी बच्चे देखने वाले हैं जो की धूप से चलते हैं और आकिर हमें हमारे फोन को रात में ट्रेन में चार्ज क्यों नहीं करना चाहिए मिलेगा सब का जवाब चले शुरू कर कि according to a research कि हमारा जो success होता है वो एक रेडार की तरह काम करता है और जब भी हमारे बगल से कोई spread या फिर energy गुजरती है तो हमारी body कापने लगती है और हमें अजीब सा feel होता है जिसे abnormal happening के नाम से जाना जाता है लेकिन हम सब इस चीज़ को जाद अभाव नहीं देते पेरेंट्स टीचर मीटिंग में अकसर हमारी दिल की धड़कने भड़ती रहती है लेहिन कि आपको पता है कि ये डर कभी भी एक चाइनीज स्टूडेट अपनी लाइफ में face करता ही नहीं है असल में चाइना में आप पीटियम के लिए भाड़े के पेरेंट्स ले जा सकते और एक चाइनीज रिपोर्ट के अनुसार साल 2018 में 99% पीटियम अटेंड करने वाले पेरेंट्स ओफिशली भाड़े के पेरेंट्स थे वियर्ड दूस्तो जादते लोगों को कॉफी पीना काफी जादा पसंद होता है लेकिन क्या कभी अपने सोचा है कि इस पूरी दुनिया की सबसे महेंगी कॉफी जैकू बर्ड कॉफी है जिसकी कीमत 1,20,000 रुपे पर केजी है और ये इतनी जादा महेंगी इसलिए है क्यो प्रड करते हैं असल में इसे जॉंबी ट्री फार्टिंग सिस्टम कहा जाता है जिसमें मरे हुए पेड जो सड रहे होते हैं उनके और गनिक मैंटर को जब माइक्रोब्स खारते हैं तो इससे भी फार्ट जैसी गैस इमिट होती है एंड अकॉर्डिंग टूर रिसर्च ये मरे हुए पेड हर घंटे दो से तीन बार फार्ट करते हैं जो कि टेक्निकली हम इंसानों से भी जादा है दोस्तों दुनिया भर में हमें अजीबो गरीब शादियां देखने को मिलती हैं जिसमें कोई रोबोट से शादी कर रहा है तो कोई दीवार से और ऐसी ही एक शादी कर आप सीधा इश्वर के साथ जोड सकते हैं अब को बताए कि सबसे पहली एनिमेटर फिल्म कौन सी थी और ये कहां पर बनी थी असलम दुनिया की सबसे पहली एनिमेटर फिल्म ऎल अपोस्टोल थी जिसे क्यूरी नो क्रिस्टियनी ने बनाया था ये फिल्म 9 दव पी मौजू तक नहीं है पैक नमर नाइंटीन दूस्तो ट्रेबलिंग असली मज़ा तभी आता है जब हम हमारी कार या फिरिक कैब में अपने फेवरेट सौंग से सुन रहे होते हैं लेकिन बाद अगर फिनलेंड की की चाये तो खानी में तुइस्ट है असल में फिनलेंड की एक लौक ए अनुसार अगर आप फिनलेंड की किसी भी टेक्सी में सौंग्स प्ले करते हैं तो उस टेक्सी ड्रैवर को उस आर्टिस या फिर म्यूजिक कंपनी को उसकी मेहनत या फिर रियलिटी के चलते हुए 14 यूरो पर इयर पे करने पड़ते हैं और इसलिए इस चीज से बचने के लिए वहाँ पर लगबग ना के बराबर टेक्सी में ही आपको सौंग्स सुनने को मिलते हैं अजीब लेकिन साच हम सभी को धूप में बाहर जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता लेकिन क्या आपको बताएगे इस दुनिया में कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो इसी धूप की वज़े से चल पा रहे हैं दरसल पाकिस्तान के मिया कुंडी गाउं में दो ऐसे बच्चे हैं चुकि दिन में तो नॉर्मल बच्चों की तरह रहते हैं लेकिन जैसे ही सूरस दूबने लगता है इनकी बॉडी पैरलाइजड हो जाती है जिसकी वज़े से इनने सोलर किट्स भी कहा जाता है हाला कि एक्जेक्ली ये बिमारी कौन सी है और ऐसा क्यों हो रहा है इसका जवाब अभी भी किसी भी डॉक्टर के पास मौजूद नहीं है क्या हूँ कि मैं आपसे कहूँ कि अब आपको अकेले नहीं बलकि अपनी फैमिली और रिष्टेदारों के साथ नहाना है सुनने में काफी जादा अजीब है ना लेकिन पिछले 140 सालों से जेपैन में यही हो रहा है असल में जेपैन में कौन यूकू नाम की एक ऐसी प्रथा मनाई जाती है जिसमें फुल फैमिली और रिलेटिवस सब एक साथ नहाते है क्योंकि उन लोगों का यह मनना है कि यह प्रथा परिवार में आसानी से घुलने मिलने का एक बहती भैतरीन एनवायरमेंट पैदा करती है वैसे क्या कभी आप इस तरीके से ना सकते हैं कोमेंट करके बताईएगा जरूर जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमारी बॉडी का नॉर्मल टेंपरेचर 98.6 फेरनहाइट होता है और फीवर आने पर यह टेंपरेचर 103 या फिर 104 डिगरी फेरनहाइट टक पहुँच जाता है लेकिन अगर इससे उपर बॉडी का टेंपरेचर पहुचता है तो इससे हमारी डैथ भी हो सकती है लेकिन वहीं दूसी तरफ क्या आपको बताएगे इस दुनिया में एक ऐसा शक्स भी मौजूद है जिसका इसी कैटिगरी में एक बेहदी लाजवाब वर्ड रिकॉर्ड भी हासिल है असल में 10 जुलाई 1980 में अटलांटा के 52 वर्षिय विली जूंस का बॉडी टेंपरेचर 115 डिग्री फेरनहाइट पहुच गया था लेकिन इसके बावजूद भी इन्हें कुछ नहीं हुआ जिसके चलते हुए इनका नाम गिनीज बुक आफ वर्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज किया क्या हमें शहद मदू मक्यों से मिलता है लेकिन क्या हो के अगर उसी शहद को बचाने के लिए हमें मदू मक्यों को ही मारना पड़े दरसल वेरोवा नाम का एक बहुत छोटा माइट ऑस्टेलिया के साउथ इस्ट हिस्से में फैल चुका है जो की चुटकी बजाते ही मदू मक्यों को ही खत्म कर देता है गराने वाली बात ये है दोस्तों कि ये एक B से दूसरी B में भी ट्रांसफर हो जाता है जिसके चलते हुए शहद को बचाने के लिए अभी तक 60 लाग से भी अधिक मदू मक्यों को खत्म कर दिया गया है क्या पता है कि साल 2021 में हमारे सामने एक ऐसी वेकेंसी भी आई जिससे पूरी ही दुनिया को हेला दिया असल में पाइल आईलेंड ने घुशना करी कि उन्हें अपने पूरे ही आईलेंड के लिए एक राजा की तलाश है मतलब गजब ही चीज है ये तो दोस्तो अट्रेक्टिव दिखने के लिए लोग क्या कुछ रही करते और उसी कही एक जीता जाटता एक्जामपल एनस्टेशिया है जिन्होंने यूनिक दिखने के लिए अपने फेस की प्लास्टिक सर्जरी कराने में 6 साल और करोडो रुपे ही खर्च करके अपने चीक्स को कुछ इस तरीके से दुनिया के सबसे बड़े चीक्स ही बना डाला जो भले ही देखने में काफी जादा अजीब हो लेकिन यही चीज इनके नाम एक नया वर्ड रिकॉर्ड कर गई वैसे आपको इनका ये बदलाव कैसा लगा कॉमेंट करके बताईएगा जरूर दोस्तों जैसे कि हम सभी जानते हैं कि सिग्रेट पीना हमारी हेल्थ के लिए काफी जादा गलत होता है लेकिन क्या आपको बता है कि 19th सेंचुरी में यही सिग्रेट किसी वर्दान से कम नहीं थी असल में उस समय सिग्रेट को एस्टमा ठीक करने की सबसे अच्छी मेडिसिन माना जाता था क्योंकि यह पैरोक्सियस्म और नाकी जलन जैसे सिम्टम्स को चुटकी बजाते ही ठीक कर दिया करती थी और इसलिए उस समय अस्तमा को ठीक कराने के लिए लोगों को जोर जबरदस्ती सिग्रेट्स पिलाई जाती थी जो की इतने जादा फेमस हुए कि बहुत से देशों में डेकॉरेशन के परपस से इनका इस्तमाल आज भी होता है अगर बात करते समय हमारे फ्रेंड की मुँसे स्मेल आए तो उससे बात करने का मन नहीं करता लेकिन क्या हो कि अगर इसी काम के लिए आपको लाख रुपे दिये जाएं दरसल USA की बहुत सी माउथ फ्रेशनर कमपनीज ऐसे लोगों को हायर कर रही है जिनने लोगों की मुँसे निकलने वाली गंदी स्मेल को ही सूंगना है जिससे वो अपने माउथ फ्रेशनर को और जादा इंपेक्टफुल बना सकें स्ट्रेंज बात यह है दोस्तों कि इस अजीब से काम को करने के लिए इन लोगों को मिनिमम थाई लाख रुपे पर महीने की सैलरी दी जाती है क्या को बता है कि डेनमार्क के फेरोई आइलेंड में हर साल सेप्टेंबर के महीने में ग्रिंडर ड्रेप नाम की एक ऐसी परमपरा भी निभाई जाती है जिसे देख आपको दर्द जरूर होगा असल में यहां पर परमपरा के नाम पर सैकडों वेल्स और डॉल्फिन्स को मार दिया जाता है और यह चीज इतने बड़े स्केल पर होती है कि कुछ दिन तो यहां का सी वाटर लाल ही रहता है असल में लड़कियों को गर्मी हो या फिर सर्दी ट्रेनिंग करनी ही पड़ती है और यह इसे स्केप नहीं कर सकती और इस ट्रेनिंग में इनको इस हद तक लाया जाता है कि जिसकी कल्पना आप कर भी नहीं सकते उससे भी जादा डराने वाली बात ये है दोस्तों कि इस country के एक rule के अनुसार यहां लड़कियों को 10 साल अपनी country को सर्व करना ही पड़ता है जो चीज इस training को और जादा hard बनाते दी है हम ऐसे बहुत से लोग right-handed होते हैं तो बहुत से लोग left-handed लेकिन क्या आपको बता है कि हम इंसानों की तरह जानवर भी right-handed और left-handed होते हैं असल में एक research के अनुसार animals भी humans की तरह बच्पन से ही right-handed होते हैं या फिर left-handed और इसलिए वो भी अपने almost सभी काम्स हम humans की तरह ही या तो left-hand से करते हैं या फिर right-hand से अजीब लेकिन साच क्या परता है कि Switzerland में एक ऐसा law भी है जिसको सुन आपको जटका कम और हसी जादा आएगी असल में या की government ने साल 2013 में ये एक law निकाला था कि जो चोडेले होती हैं हाँ वही जो जाडू डाल कर उड़ती है न वो ही वाली चोडेल वो एक सो पचास मीटर की उचाई से जादा उचाई पर नहीं उड़ सकती है और अगर वो ऐसा करती है तो उन्हें ग्रफतार करने के साथ साथ उन पर पांच लाख रुपे का जुर्माना भी लगा दिया जाएगा दोस्तो किसी अंधे को आँखे देना बड़ा ही पुन्य का काम है लेकिन क्या हो के अगर आप ये करें और इसके बदले में आपकी नौकरी ही चली जाए दरसल वेस्ट सेंटरल रशिया की आर्ट गैलरी में काम करने वाले सिक्यूर्टी गाड ने एक दिन बोरियत के चलते हुए बॉल पैंसे थ्री फिगर नाम के इस आर्ट वर्क जो की तीन मिलियन डॉलर का था उसमें दो लोगों की आँखे ही बना डाली जिसके चलते हुए ना सिर्फ उसकी जॉब गई बलकि उस पर भारी पैनल्टी को भी लगाया गया भारे फोटी के समार यह तो हम सभी जहांते हैं कि हमारी टेकनोलोजी काफी तेज स्पीट के साथ एडवांस होती हुए चली जा रही है और इस बात का अंदाज़ा आप सिर्फ इसी चीज़ से लगा सकते हैं कि आज जो कैलकुलेटर हम टिग्नोमेट्री और कैलकुलस की एक्क्वेशन को सॉलू करने के लिए यूज़ करते हैं उसकी प्रोसेसिंग पावर अपॉलो 11 को मून तक पहुचाने वाले कंप्यूटर से भी 6 गुना जादा है यानि कि अपॉलो 11 के कंपैरिजन में कहें तो उससे कई गुना जादा कंप्यूटिंग पावर तो अब हम हमारी पॉकिट में ही लेकर टूम रहे हैं दूस्छे हला फैक्ट करेट अफ़र की चाच पर है क्या आपको बताएगा अभी हाल ही में अरजुन बभूता ने ISSF वर्ड कप पुरुशों की 10 मीटर एर राइफल एवेंट में गुल्ड मेडल जीत हमारे देश का नाम और जादा रोशन कर दिया है तो गाइस अब अगर ये कुशन किसी भी एक्जाम में आये तो अब ये बचना नहीं चाहिए ट्रेन में रात में फोन को चार्ज क्यों नहीं करना चाहिए असल में दोसरों में से बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि ट्रेवलिंग के दौरान रात में अपने फोन को ट्रेन में ही चार्ज पर लगा कर सो जाते हैं लेकिन कि आपको पता है कि ऐसा करने से ना सिर्फ आप अपने फोन को खराब कर रहे हैं बलकि आप दूसरों को भी खत्रे में डाल रहे हैं असल में जिसे कि हम सभी जानते हैं कि एक फोन को प्रॉपर चार्ज होने के लिए 220 वोल्ट की जरूरत होती है तो वहीं बात अगर ट्रेन की की जाए तो इसमें वोल्टेज 110 से लेकर 200 तक रहते हैं और यह डेपेंड करता है ट्रेन की स्पीड पर, कोच की इलेक्टरिसिटी कंजम्शन पर और टाइमिंग पर और यही वो सबसे बड़ा कारण है कि वोल्टेज की इसी फलक्चुएशन में ट्रेन में लंबे समय तक फोन चार्ज करने पर ये खतरा सबसे जादा बना रहता है कि कहीं वो आपकी बैटरी को डेमेज ना कर दे और एक ऐसा ही वाक्या अभी हाल ही में हमें देखने को भी म बंद रखा जाएगा और इसी लिए टेक्निकली हमें कभी भी रात में या फिर काफी लंबे समय तक ट्रेन में अपने फोन को चार्ज नहीं करना चाहिए असल में दोस्तों कोई भी देश ये नहीं चाता है कि इस पूरी दुनिया की किसी भी देश पर कोई भी परिशानी आए लेकिन इसी के ही बीच हमारे सामने एक ऐसी खबर भी आई है जिसे ये अनुमाल लगाया जा रहा है कि आगे आने वाला समय हमारे पॉड़ोसी देश पाकिस्तान के लिए बुरा हो सकता है असल में पाकिस्तान की बहुत सी बड़ी बड़ी टेलिकॉम कंपनीज ने ये साफ तोर पर कहा है कि क्योंकि पाकिस्तान की आर्थिक इस्तिती ठीक ना होने की वज़े से देश भर में घंटो घंटो इलेक्रिसिटी की कटोती हो रही है तो टेलिकॉम ओपरेटर्स के पास इतना फ्यूल और पैसा नहीं है कि वो हजारों रुपे खर्च कर सिर्फ एक टावर को ही जनरेटर से इलेक्रिसिटी दे पाएं जिसके चलते हुए उन्होंने पाकिस्तान गवर्मेंट से ये साफ कहा है कि या तो उन्हें प्रॉपर इलेक्रिसिटी प्रोवाइट की जाए या फिर वो अपनी सर्फिस को पाकिस्तान में बंद कर देंगे एंड अगर ऐसा हो जाता है तो नो डावट ही किसी भी देश और उसकी ग्रोथ के लिए सही नहीं होगा और यही वो सबसे बड़ा कारण है जिसके चलते हुए बहुसे एक्सपर्स का ये मानना है कि जिस हिसा पाकिस्तान जल से जल इस परिशानी से बहार निकल कर वापस ट्रेक पर आजाए